दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है समसामयिक घटना चक्र द्वारा प्रकाशित जीएस पॉइंटर का भारत का भूगोल का दूसरा भाग। इसमें भारत के भूगोल खंड से उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया गया है जो परीक्षाओं की दृष्टि से अति संभावित और महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो भारत का भूगोल भाग दो। इसमें हम आज प्रजाति और जनजातियों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों से शुरू करेंगे। दोस्तों ये पीले वर्ण के तिर्यक नेत्र, उठी हुई कपोल अस्थि, छुटपुट केश और मध्यम ऊंचाई वाले व्यक्ति होते हैं। इसका संदर्भ किस प्रजाति के लोगों से है? तो दोस्तों ये मंगोलायड प्रजाति के लोगों से ये जो कथन है संबंधित है। अगला प्रश्न है, उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी और जंगली क्षेत्रों में कौन सा प्रजाति समूह पाया जाता है? मंगोलायड। और प्रोटो ऑस्ट्रेलायड प्रजाति से संबंधित भारतीय जनजाति कौन है? तो संथाल जनजाति ये प्रोटो ऑस्ट्रेलायड प्रजाति से संबंधित है। भारत में जो एकमात्र मानवाभ कपि पाया जाता है वो कौन सा है? तो असम का सफ़ेद भौं गिब्बन या असम का श्वेत भौं गिब्बन ये भारत में एकमात्र मानव सदृश कपि है। ऐसा राज्य जिसमें जनजाति समुदाय की पहचान नहीं की गई है तो वो है हरियाणा। हरियाणा में किसी भी जनजाति समुदाय की पहचान नहीं की गई है। अगला प्रश्न सुमेलन से संबंधित है, जनजाति और मूल राज्य। तो थारू उत्तराखंड के हैं, भोटिया सिक्किम, मुंडा जो हैं झारखंड के मूल निवासी हैं और कोल जनजाति महाराष्ट्र में पाई जाती है। अगला प्रश्न यूपी स्पेशल से भी संबंधित है, कई बार पूछा है। वह जनजाति जो दिवाली को शोक का त्यौहार मनाती है तो ये थारू जनजाति है जो दिवाली को शोक के त्यौहार के रूप में मनाते हैं। थारू लोगों का निवास कहाँ है? तो ये उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में, यानी उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्रों में थारू लोग निवास करते हैं। लिम्बू जनजाति सिक्किम में निवास करती है, कार्बी असम में, डोंगरिया कोंध ओडिशा में और बोंडा जनजाति ओडिशा में निवास करती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अबोर, गद्दी, लेप्चा और थारू जनजातियों में धौलाधार श्रेणी की जनजाति कौन सी है? तो ये धौलाधार श्रेणी में गद्दी जनजाति पाई जाती है। गद्दी लोग हिमाचल प्रदेश के निवासी हैं। संथाल कहाँ के निवासी हैं? तो संथाल पूर्वी भारत के निवासी हैं। कौन सी जनजाति ऋतु प्रवास क्रिया करते हैं? ये भूटिया जनजाति के लोग हैं जो ऋतु प्रवास क्रिया करते हैं। बोडो कहाँ के निवासी हैं? तो दो दो दोस्तों बोडो गारो पहाड़ियों के निवासी हैं। गारो जनजाति मेघालय, असम और मिजोरम में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, खासी और गारो भाषा बोलने वाली जनसंख्या कहाँ पाई जाती है? तो दोस्तों मेघालय, असम और मिजोरम राज्यों में खासी और गारो भाषा बोलने वाली जनसंख्या पाई जाती है।
अगला प्रश्न, कुछ ऑप्शन है, चेचू, लेप्चा, डफला और डाफर जनजातियों में से केरल में कौन सी जनजाति पाई जाती है? तो केरल में चेचू जनजाति पाई जाती है। भारत की सबसे बड़ी जनजाति तो ये है भील जनजाति। और टोडा एक जनजाति है जो कहाँ निवास करती है? तो टोडा जनजाति नीलगिरी की पहाड़ियों पर तमिलनाडु में निवास करती है। एक जनजाति जो सरहुल त्यौहार मनाती है तो ये मुंडा जनजाति है। और उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति कौन है दोस्तों? उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति जौनसारी है। मिजोरम में बस्ती संरूप मुख्यतः दो कटकों के साथ रैखिक प्रतिरूप का है, क्योंकि घाटियां कटकों की अपेक्षा ठंडी हैं, इसलिए मिजोरम में बस्ती संरूप मुख्यतः कटकों के साथ रैखिक प्रतिरूप का बना हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रजाति और जनजातियों से सुमेलन करना है आपको। भोटिया उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में, खासी मेघालय में, संथाल झारखंड यानी पूर्वी भारत में और टोडा जनजाति तमिलनाडु में निवास करती है। सुमेलन करना है बिहू असम में, ओणम केरल का त्यौहार है, पोंगल तमिलनाडु और बैसाखी जो है वो पंजाब में मनाया जाता है। अब आइए एक सुमेलन से संबंधित प्रश्न है, राज्य और उसकी मुख्य भाषा का सुमेलन करना है। गोवा कोंकणी भाषा, मेघालय में खासी और सिक्किम में लेप्चा भाषा बोली जाती है। दोस्तों अंगामी जनजाति नागालैंड में निवास करती है, आपातानी अरुणाचल प्रदेश में, भोटिया उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में और गोंड जनजाति मुख्य रूप से मध्य प्रदेश में निवास करती है। अगला प्रश्न, भील जनजाति का निवास स्थल कहाँ है? तो भील जनजाति मुख्य रूप से महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश में पाई जाती है। बहुपतित्व प्रथा कहाँ प्रचलित है? तो बहुपतित्व प्रथा कुछ जनजातियों जैसे जौनसारी, टोड, खास, कोटा, बोटा, तिवान, इरावा और नायर जनजातियों में प्रचलित है। याद रखिएगा, कई बार पूछा है बहुपतित्व प्रथा मानने वाली जनजातियां, तो जौनसारी और टोड दोनों हैं। इसके अलावा खस, कोटा, बोटा, तिवान, इरावा और नायर जनजातियों में भी बहुपतित्व प्रथा प्रचलित है। अब आइए देखते हैं सूची एक का सूची दो से सुमेलन करवाते हैं, जनजाति और उनके राज्यों का निवास स्थान। भील जनजाति राजस्थान में निवास करती है, संथाल झारखंड में और राजी जनजाति ये उत्तराखंड में निवास करती है। बीरहोर झारखंड में रहने वाली जनजाति है, भोटिया सिक्किम, टोडा तमिलनाडु और सेंटिनलीज ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में रहते हैं। टोडा आपने जाना तमिलनाडु में, लेप्चा सिक्किम की जनजाति है, बीरहोर झारखंड और गारो, खासी और जयंतिया ये जो हैं गारो जनजाति मेघालय में निवास करती है। सहरिया जनजाति के लोग जो हाल में चर्चा में थे कहाँ के रहने वाले हैं? तो दोस्तों सहरिया जो है वो राजस्थान की प्रमुख जनजाति है।
अगला प्रश्न देखते हैं, सुमेलन से संबंधित है। जौनसारी उत्तराखंड और भील मध्य प्रदेश में बहुतायत से पाए जाते हैं। भारत में जनजातियों के निर्धारण का आधार क्या है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। भारत में जनजातियों के निर्धारण का जो आधार है वो सांस्कृतिक विशेषीकरण और विभिन्न आवास, ये भारत में जनजातियों के निर्धारण का आधार है। अब सुमेलन करना है। पहाड़ी कोरबा, जसपुर, बैगा, मंडला, मारिया, पातालकोट और सहरिया ग्वालियर। तो ये एमपी स्पेशल का प्रश्न है। इसके अलावा मोपला केरल में, मुरिया जनजाति छत्तीसगढ़ में, टोडा तमिलनाडु में और मुंडा और हो जनजातियाँ मुंडा, ओराव और हो ये झारखंड में निवास करती हैं। भारत के चंपा समुदाय के संदर्भ में सही कथन क्या है? तो ये चांपा जो है ये अच्छे किस्म का ऊन देने वाले पश्मीना बकरे बकरियों को पालते हैं, उन्हें अनुसूचित जनजातियों की श्रेणी में रखा जाता है। अब देखते हैं कुछ जनजातियां और उनका निवास स्थल आपको सुमेलन करना है। बुक्सा जो है ये पौड़ी गढ़वाल में, कोरल जब कोल जो है जबलपुर में, मुंडा छोटा नागपुर पठार में और कोरबा छत्तीसगढ़ में निवास करते हैं। असम, असम में जो दोस्तों ये है मीरी, नागालैंड कोन्यक, अरुणाचल प्रदेश में अपतानी जनजाति और राजस्थान में लंबाडा जनजाति है। जुलू जनजाति कहाँ निवास करती है? तो जुलू जनजाति दक्षिण अफ्रीका में निवास करती है। अब आइए देखते हैं दोस्तों, लोहासुर को अपना देवता कौन मानती है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगरिया जनजाति जो है वो लोहासुर को अपना प्रमुख देवता मानती है। सोमपेन जनजाति कहाँ पाई जाती है? सोमपेन अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। केंद्र शासित प्रदेशों में औंज जनजाति कहाँ निवास करती है? तो औंज, सोमपेन और सेंटिनलीज ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में जनजातियाँ, प्रमुख जनजातियाँ निवास करती हैं। जारवा जनजाति के लोग जो हाल में चर्चा में रहे ये अंडमान निकोबार के निवासी हैं। भारत की सर्वाधिक प्राचीन जनजाति कौन सी है? तो ये जारवा जनजाति है। और मंगा नियार के नाम से जाना जाने वाला लोगों का समुदाय क्या है? दोस्तों मंगा नियार पश्चिमोत्तर भारत में अपनी संगीत परंपरा के लिए विख्यात जनजाति समूह है। झूमिंग कौन करता है? तो झूमिंग खासी जनजाति के लोग कृषि की झूमिंग प्रणाली का प्रयोग करते हैं। अब आइए देखते हैं अगला प्रश्न भाषाओं से संबंधित है। भारतीय उपमहाद्वीप में बोली जाने वाली भाषाओं को बोलने वाले सर्वाधिक संख्या के आधार पर हिंदी भाषा के बाद दूसरे स्थान पे कौन है? तो सर्वाधिक जनसंख्या के आधार पर या सर्वाधिक जनसंख्या द्वारा बोली जाने वाली भाषाओं में हिंदी के बाद दूसरे स्थान पे बांग्ला भाषा का स्थान है। आस्ट्रिक समूह की भाषा खासी है और भारत का सबसे बड़ा जो भाषाई समूह है वो इंडो आर्यन भाषाई समूह है।
अब यहाँ देखते हैं दोस्तों, ये उत्तर प्रदेश का एक मैप दिया है ए बी सी डी। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन से भाषा क्षेत्रों में कौन सी भाषा बोली जाती है। तो ए जो है ये ब्रजमंडल का क्षेत्र है, ब्रज भाषा बोली जाती है। बी लखनऊ अयोध्या के आसपास का अवधी, और सी जो है ये देवरिया, महाराजगंज, कुशीनगर का क्षेत्र है, यहाँ पे भोजपुरी, और डी यहाँ पे मैथिली भाषा बोली जाती है। अब आइए देखते हैं अपवाह तंत्र से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। सबसे पहले गंगा नदी तंत्र के बारे में जानते हैं। गंगा नदी तंत्र किसका उदाहरण है? तो गंगा नदी तंत्र पूर्ववर्ती अपवाह का उदाहरण है। बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? पद्मा नाम से जाना जाता है। सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन सी हैं? तो ये नदियां हैं गंगा और ब्रह्मपुत्र। अगला प्रश्न कथन कारण से संबंधित है। तो कथन है गंगा बहुत ही प्रदूषित नदी है। कारण है जो नदी जितनी पवित्र होती है वह उतनी ही अधिक प्रदूषित होती है। तो ए सही है लेकिन आर गलत है। अगला प्रश्न है गंगा की जलोढ़ मृदा की गहराई भूमि सतह के नीचे कितनी है? तो लगभग 6000 मीटर तक होती है गंगा के जलोढ़ मृदा की गहराई। सही कथन क्या है दोस्तों? तो सही कथन है देवप्रयाग अलकनंदा और भागीरथी के संगम पर स्थित है, रुद्रप्रयाग अलकनंदा और मंदाकिनी के संगम पर, और अलकनंदा नदी बद्रीनाथ से बहती है। ये गंगा नदी तंत्र के बारे में सही कथन है। सुमेलन करना है, रुद्रप्रयाग ये अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम है, नंदप्रयाग अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम है दोस्तों, कर्णप्रयाग अलकनंदा और पिंडर नदियों का, और देवप्रयाग ये अलकनंदा और भागीरथी नदियों का संगम है। अलकनंदा और भागीरथी का संगम कहाँ होता है? तो ये देवप्रयाग है। देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी नदियों का संगम होता है। मंदाकिनी नदी का जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी किससे संबंधित है? तो मंदाकिनी नदी का जल प्रवाह अलकनंदा से संबंधित है। केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य कौन सी नदी बहती है? ये मंदाकिनी है। और वह नदी का तट जिस पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है, ये अलकनंदा नदी तट है। भारत की सबसे बड़ी बहने वाली नदी कौन सी है? गंगा नदी। भागीरथी नदी कहाँ से निकलती है? तो दोस्तों गंगा जो है वो उनका जो शुरुआती नाम है वो भागीरथी है, जो कि गोमुख से निकलती हैं। और गंगा की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान में है ये गोमती नदी है। अब अगला प्रश्न कथन और कारण से है। कथन है दिल्ली और आगरा के बीच वर्ष के अधिकांश समय में यमुना नदी मृत हो जाती है, और कारण है यमुना असत वाहिनी, असतत वाहिनी नदी है। तो ए सही है लेकिन आर गलत है। बेतवा, चंबल, केन और रामगंगा नदियों में से यमुना की सहायक नदी कौन नहीं है? तो रामगंगा यमुना की सहायक नदी नहीं है। यमुना नदी का उद्गम स्थान क्या है? बंदर पूंछ चोटी जो है यमुना का उद्गम स्थान है। बेतवा नदी किसकी सहायक है? ये यमुना की सहायक है। और गंगा की वह सहायक नदी जो उत्तर वाहिनी है ये सोन नदी है। गंगा नदी में बाएं से कौन सी नदी नहीं मिलती है? तो ये सोन नदी है जो बाएं से नहीं मिलती है। और यमुना और सोन के मध्य जल द्विविभाजक का कार्य करने वाली श्रेणी कौन सी है? तो ये है कैमूर श्रेणी, जो यमुना और सोन नदियों के बीच जल द्विविभाजक का कार्य करती है। अगला प्रश्न अब ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र से देखते हैं। तिब्बत में उत्पत्ति पाने वाली ब्रह्मपुत्र, इरावदी और मेकांग नदियां अपने ऊपरी घाटों में संकीर्ण और समानांतर पर्वत श्रेणियों से होकर प्रवाहित होती हैं। इन नदियों में ब्रह्मपुत्र भारत में प्रविष्ट होने के ठीक पहले एक यू टर्न लेती है और वह यू टर्न बनता है। तो दोस्तों यू टर्न भूवैज्ञानिक तरुण हिमालय के अक्ष संघीय नमन के कारण बनता है। भारत में यरलुंग जंगपो नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो भारत में यरलुंग जंगबो नदी को ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। ब्रह्मपुत्र को तिब्बती में यारलुंग जंगबो नदी कहा जाता है। तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का स्रोत है? तो ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु नदियों का स्रोत तिब्बत में मानसरोवर झील के पास है। अरुणाचल प्रदेश से होकर बहने वाली नदियां कौन सी हैं? लोहित और सुबनसिरी नदियां अरुणाचल प्रदेश से होकर बहती हैं। मानस नदी किसकी सहायक है? तो दोस्तों मानस ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में जानी जाती है संगपो नाम से। तो यारलुंग जंगपो और सांगपो नाम ये जो है ब्रह्मपुत्र नदी नदी का दिया जाता है। ब्रह्मपुत्र नदी का बहाव क्षेत्र कहाँ है? तो तिब्बत से निकलकर बांग्लादेश और भारत में इसका बहाव क्षेत्र है। तो तिब्बत, बांग्लादेश और भारत। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी कौन सी हैं? दिबांग, कमेंग और लोहित नदियाँ ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ हैं। और वह नदियाँ जिनका स्रोत बिंदु लगभग एक है, याद रखिएगा ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदी का स्रोत बिंदु एक ही है। दक्षिण भारत की नदियों से महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में आइए देखते हैं। पहला प्रश्न कथन कारण से संबंधित है। कथन है पश्चिमी घाट की नदियां डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं। कारण है कि वे छोटे मार्ग से तीव्र गति से कठोर चट्टानों के ऊपर प्रवाहित होती हैं। तो ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है।
अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत की नदियों से संबंधित कथन कारण से संबंधित है। कथन है, प्रायद्वीपीय भारत की प्रमुख नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, परंतु नर्मदा और ताप्ती नदियां अरब सागर में गिरती हैं। कारण है, नर्मदा और ताप्ती नदियां विभ्रंश घाटी से होकर बहती हैं। तो ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। अगला प्रश्न, नर्मदा नदी पश्चिम की ओर बहती है जबकि अधिकांश अन्य प्रायद्वीपीय बड़ी नदियां पूरब की ओर बहती हैं, क्योंकि जो नर्मदा है वो एक रैखिक विभ्रंश यानी रिफ्ट घाटी से होकर बहती है। नर्मदा घाटी जिन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच स्थित है, तो कई बार पूछा है, नर्मदा घाटी विंध्य और सतपुड़ा, विंध्य और सतपुड़ा नदी घाटियों के बीच स्थित है नर्मदा नदी घाटी। अगला प्रश्न कथन कारण से है। कथन है, नर्मदा अपने मुहाने पर डेल्टा का निर्माण करती है। कारण है, यह एक भ्रंश घाटी में बहती है। तो दोस्तों, नर्मदा अपने नदी के मुहाने पर डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, ये गलत कथन है, और यह एक भ्रंश या रिफ्ट वैली में बहती है, ये सही है। अगला प्रश्न है, भारत की पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां जो डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं, तो नर्मदा, ताप्ती और पेरियार नदियां डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं। कृष्णा, गोदावरी, तापी और कावेरी नदियों में से जो भ्रंश घाटी से होकर बहती है, तो तापी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है। अगला प्रश्न है, अमरकंटक से किस नदी का उद्गम होता है? बहुत ही महत्वपूर्ण है। नर्मदा नदी का उद्गम जो है दोस्तों वो अमरकंटक से होता है और नर्मदा घाटी भ्रंश घाटी का उदाहरण है। रिफ्ट घाटी या भ्रंश घाटी या फाल्ट थ्रस्ट से होकर बहने वाली नदी कौन सी है? नर्मदा है। पश्चिमी वाहिनी नदियों में दो पर्वत श्रेणियों विंध्य और सतपुड़ा के बीच बहने वाली नदी कौन सी है? तो ये नर्मदा नदी है। दो पर्वत श्रेणियाँ वो विंध्य और सतपुड़ा श्रेणियाँ हैं जिनके बीच से नर्मदा नदी होकर बहती है। तवा किसकी सहायक नदी है? बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, तवा जो है ये नर्मदा की सहायक नदी है। गोदावरी, ताप्ती, कृष्णा और महानदी में से अरब सागर में गिरने वाली नदी ये ताप्ती है, और वह नदी जो तीन बार दो धाराओं में विभक्त हो जाती है और कुछ मील आगे जाकर पुनः मिल जाती है और इस प्रकार श्रीरंगपट्टनम, शिवसमुद्रम और श्रीरंगम के द्वीपों का निर्माण करती है। तो ये महत्वपूर्ण नदी है कावेरी नदी। कावेरी नदी का उद्गम कहाँ है? ब्रह्मगिरी पहाड़ियों में। और कावेरी नदी जिन दो राज्यों से होकर बहती है वो हैं कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। के के टी, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु तीन राज्यों से होकर कावेरी नदी बहती है। एक और महत्वपूर्ण प्रश्न कावेरी नदी से संबंधित, दक्षिण की गंगा किसे कहा जाता है? तो कावेरी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है। कृष्णा नदी जल विवाद किन राज्यों में है? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच कृष्णा नदी विवाद संबंधित है।
अगला प्रश्न है कि वह नदी जिसको जोड़ने का कार्य किया गया, ये गोदावरी और कृष्णा है। गोदावरी, कावेरी, ताप्ती और महानदी में से वह नदी जो एस्चुअरी बनाती है, ये ताप्ती नदी है। और गोदावरी, महानदी, नर्मदा और ताप्ती नदियों की लंबाई के अवरोही क्रम में सही अनुक्रम क्या है? तो सबसे लंबी नदी गोदावरी, फिर नर्मदा, फिर महानदी, उसके बाद ताप्ती नदी है। अगला प्रश्न है, प्रायद्वीपीय भारत में पूर्व दिशा में बहने वाली नदियों का उत्तर दक्षिण का सही क्रम क्या है? तो ये दोस्तों उत्तर में सुवर्ण रेखा, फिर महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, कावेरी और सबसे दक्षिण में वेंगई नदी बहती है। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत की नदियों का प्रमुख अपवाह तंत्र कैसा है? तो ये वृक्षनुमा है। सोन, नर्मदा और महानदी कहाँ से निकलती हैं? तो दोस्तों सोन, नर्मदा और महानदी अमरकंटक से निकलती हैं। और महानदी कौन सी नदी एक्सचुअरी नहीं बनाती है? तो महानदी एक्सचुअरी नहीं बनाती है। उड़ीसा में कौन सी नदी अपना डेल्टा बनाती है? तो उड़ीसा में दोस्तों महानदी है जो डेल्टा बनाती है। और वह नदियाँ जिसके घाटों में जल का अभाव है, साबरमती और ताप्ती के घाटों में जल का अभाव पाया जाता है। अगला प्रश्न है, वह स्थान जहाँ से भारत की दो महत्वपूर्ण नदियों का उद्गम होता है, जिनमें से एक उत्तर की ओर प्रवाहित होकर बंगाल की तरफ प्रवाहित होने वाली दूसरी महत्वपूर्ण नदी में मिलती है और दूसरी अरब सागर की ओर प्रवाहित होती है, तो ये अमरकंटक की पहाड़ियाँ हैं। केरल से पूर्व की ओर प्रवाहित होने वाली नदियाँ कौन सी हैं? पाम्बार, भवानी और कबानी नदियाँ ये केरल में पूरब की ओर से प्रवाहित होती हैं। मध्य प्रदेश में पूरब से पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली नदियाँ कौन हैं? नर्मदा, ताप्ती और माही नदियाँ ये पूरब से पश्चिम प्रवाहित होती हैं। नर्मदा, महानदी, गोदावरी और कृष्णा नदियों में से सर्वाधिक बड़ा जलग्रहण क्षेत्र किसका है? तो सबसे बड़ा जलग्रहण क्षेत्र गोदावरी नदी का है और ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी भी है, यानी गोदावरी जो है वो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। वंशधारा, इंद्रावती, प्रणहिता और पेन्नार नदियों में से गोदावरी की सहायक नदियां कौन हैं? इंद्रावती और प्रणहिता, ये दोस्तों गोदावरी की सहायक नदियां हैं। अन्य नदियों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को दे, देखते हैं। हिमालय की सभी श्रेणियों को काटने वाली नदी कौन सी है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। हिमालय की सभी श्रेणियों को काटने वाली नदी सतलज नदी है। दूध गंगा नदी कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और महाराष्ट्र में स्थित है दूध गंगा नदी। बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां हैं गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, महानदी, कृष्णा, कावेरी, पेन्नार, स्वर्णरेखा और ब्राह्मणी नदियां ये बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली प्रमुख नदियां हैं।
कृष्णा नदी की सहायक नदी है कोयना, यरला, डीना, वड़ा, घाट प्रभा, ये सभी कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं। ये देखिए एक महत्वपूर्ण है, हगरी किसकी सहायक नदी है? तो याद रखिएगा हगरी तुंगभद्रा की सहायक नदी है। सोन नदी का वास्तविक स्रोत क्या है? तो शहडोल जिले में अमरकंटक की पहाड़ियां जो हैं वो सोन नदी का वास्तविक स्रोत हैं। उत्तर दक्षिण दिशा के आधार पर नदियों का सही क्रम क्या है? उत्तर में किशनगंगा, फिर गंगा, फिर वेनगंगा और पेनगंगा, ये उत्तर दक्षिण दिशा के आधार पर नदियों का सही क्रम है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश से होकर बहने वाली नदियां कौन सी हैं? हिमाचल प्रदेश से ब्यास, चेनाब, रावी, सतलज और यमुना नदियां ये हिमाचल प्रदेश से होकर बहती हैं। अब आइए देखते हैं, एक यहाँ पर चित्र दिया गया है, नेपाल है और फिर भारत का ये जो एरिया है, यहाँ पर एक दो तीन चार जो हैं, तो एक जो है वो गंडक नदी है यहाँ पे, दो जो है ये गंगा नदी है, तीन गोमती और चार जो है ये घाघरा नदी है। आप याद रखिएगा, दो नंबर पे गंगा नदी, तीन नंबर पे गोमती है, चार नंबर पे जो है दोस्तों ये आपकी गोमती नदी है, तीन नंबर पे गोमती नदी है, चार नंबर पे घाघरा नदी है, एक नंबर पे ये गंडक नदी है। अब आइए देखते हैं अगला प्रश्न नदियों से संबंधित। दामोदर नदी से निकाली गई नहर कौन सी है? तो दामोदर नदी से याद रखिएगा एडन नहर है। दामोदर की सहायक या दामोदर किसकी सहायक नदी है? हुगली की सहायक है दामोदर नदी। दामोदर नदी छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। दोस्तों पूरब की ओर बहने वाली भारत की नदी जिसमें निम्नावलन के कारण विभ्रंश घाटी है, तो ये दामोदर नदी है और ये भारत की सबसे अधिक प्रदूषित नदी भी है। भारत में भूमिबंधित नदी कौन सी है? तो लूनी नदी भारत में भूमिबंधित नदी है। लूनी नदी के संदर्भ में सही कथन क्या है? तो ये कच्छ के रण की दलदली भूमि में लुप्त हो जाती है, इसलिए इसे भूमिबंधित नदी कहा जाता है और ये समुद्र में नहीं गिरती है। माही, घग्गर, नर्मदा और कृष्णा नदियों में से जो अंतःस्थलीय अपवहन नदी का उदाहरण है वो घग्गर नदी है। सबसे अधिक नदी पथ परिवर्तन करने वाली नदी कौन सी है? तो ये है कोसी नदी। और खारी नदी जिस अपवाह तंत्र का अंग है, खारी नदी बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र का भाग है। वह नदी जिसका स्रोत हिमनदों में नहीं है, तो कोसी नदी का स्रोत हिमनदों में नहीं है। त्रिवेणी नहर में कहाँ से पानी आता है? त्रिवेणी नहर में गंडक नदी से पानी आता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत की नदियों स्पीति, सतलज, श्योक और जास्कर में से उत्तर से दक्षिण की ओर जाते हुए नदियों का सही क्रम क्या है? तो उत्तर में श्योक, फिर जास्कर, उसके बाद स्पीति और दक्षिण में सतलज है। संथाल परगना से लगने वाला दुमका का हिलजा मेला ये मयूराक्षी नदी पर लगता है और दो राज्यों में पहली बार दो नदियों की जोड़ने की परियोजना के संबंध में समझौते के स्मृति पत्र पर हस्ताक्षर किए गए हैं। राज्यों और नदियों का नाम बताइए। तो ये उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बीच केन और बेतवा नदियों के जोड़ने पर सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए गए हैं। उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश राज्यों में संयुक्त राजघाट नदी परियोजना लागू की गई है, तो ये बेतवा नदी पर। अगला प्रश्न कथन कारण से है, काली नदी भारत के दक्षिणी भाग में पूरब की ओर बहने वाली नदी है। कारण है दक्कन पठार अपने पश्चिमी किनारे पर उच्चता पर है और पूर्व में बंगाल की खाड़ी की दिशा में उसकी मंद प्रवणता है। तो ए गलत है परंतु आर सही है। भारत में विश्व का सबसे ऊंचा पुल कहाँ बनाया जा रहा है? ये चिनाब नदी पर है। महात्मा गांधी सेतु कहाँ स्थित है? तो ये बिहार में स्थित है, गंगा नदी पर। और वह नदी जिसका उद्गम स्थल भारत में नहीं है, सतलज नदी का उद्गम भारत में नहीं है। कपिली किसकी सहायक नदी है? तो ये ब्रह्म या ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है कपिली नदी। सुमेलन करना है, गोदावरी इसकी सहायक नदी मंजरा है, कृष्णा की सहायक भीमा है और ब्रह्मपुत्र की सहायक तीस्ता है, गोदावरी की सहायक इंद्रावती नदी है। अगला है अध्यारोपित नदी का उदाहरण कौन सा है? तो ये चंबल जो है, चंबल नदी अध्यारोपित नदी का उदाहरण है। संकोश नदी किसकी सीमा बनाती है? असम और पश्चिम बंगाल के बीच में संकोश नदी सीमा बनाती है। वह नदी जो मध्य प्रदेश से निकलती है और खंभात की खाड़ी में गिरती है वो माही नदी है। और किशन गंगा किसकी सहायक नदी है? किशन गंगा दोस्तों झेलम की सहायक नदी है। मुंबई की मीठी नदी जिस झील से निकलती है तो वो विहार झील है, यहाँ से बम्बई की मीठी नदी निकलती है। नदियों के किनारे स्थित प्रमुख नगरों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखते हैं। गंगा के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर कौन सा है? कानपुर है। भागीरथी नदी के किनारे स्थित शहर उत्तरकाशी है। लेह सिंधु नदी के दाएं तट पर स्थित है। लुधियाना सतलज नदी के तट पर स्थित है। हैदराबाद मूसी नदी के तट पर है और भुवनेश्वर उड़ीसा ये महानदी के तट पर स्थित है। दोस्तों बैतूल, बैतूल नगर ताप्ती नदी के तट पर है। जगदलपुर इंद्रावती नदी के तट पर और जबलपुर नर्मदा, कटक महानदी, नासिक जो है गोदावरी नदी और उज्जैन क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित शहर है। गोविंद घाट कहाँ स्थित है? अलकनंदा और लक्ष्मण गंगा नदी के किनारे गोविंद घाट स्थित है। भारत में प्रमुख प्रपात यानी झरने और झीलों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखते हैं दोस्तों।
हुंडू प्रपात कहाँ स्थित है? तो सुवर्ण रेखा यानी स्वर्ण रेखा नदी पर हुंडू प्रपात निर्मित होता है। कपिलधारा प्रपात नर्मदा नदी पर है। जोग प्रपात ये शरावती नदी कर्नाटक में है और शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी नदी पर स्थित है। भारत में सबसे बड़ा जलप्रपात जोग प्रपात कहाँ स्थित है? ये शरावती नदी पर है। भारत का वह जलप्रपात जिसे लोकप्रिय रूप से नियाग्रा प्रपात के तौर पे जाना जाता है तो ये चित्रकूट प्रपात है। गोवा में कौन सा जलप्रपात है? ये दूध सागर जलप्रपात है। भेड़ा घाट स्थित जलप्रपात धुआंधार जलप्रपात है। दोस्तों, विश्व जलप्रपात डेटाबेस की वर्तमान स्थिति के अनुसार भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो ये है नोहकालिकई मेघालय में स्थित जो है ये भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, नोहकालिकई पर जलप्रपात। कूचिकल जलप्रपात की ऊंचाई कितनी थी? तो 455 मीटर। और बेम्बनाद झील कहाँ स्थित है? बेम्बनाद झील केरल में स्थित है। अब देखते हैं पेरियार झील 55 किलोमीटर क्षेत्रफल में फैली है, ये एक कृत्रिम झील है। चिल्का झील उत्तरी सरकार तट पर उड़ीसा में स्थित है और लोकटक झील मणिपुर राज्य में है। दोस्तों, दो भारतीय राज्यों की साझेदारी वाली झील जो है वो पुलिकट झील है। एक यूपी स्पेशल से प्रश्न देखते हैं, फुलहर झील कहाँ स्थित है? ये पीलीभीत उत्तर प्रदेश में स्थित है। लोनार झील महाराष्ट्र में है। नक्की झील राजस्थान में, कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में, डल झील कश्मीर में और पुलिकट झील आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर स्थित है। असम में स्थित झील है तो ये चपनाला झील असम में है। रहस्यमयी झील रूपकुंड झील को कहा जाता है और जम्मू कश्मीर में अवस्थित झील अंचार झील ये श्रीनगर में स्थित है। अष्टमुडी झील केरल में है, पुलिकट झील तमिलनाडु में, रूपकुंड सरोवर उत्तराखंड में है और सूरजकुंड हरियाणा में स्थित है। बर्फ से ढकी झील घेपन कहाँ स्थित है? तो दोस्तों घेपन झील जो कि बर्फ से ढकी है ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। जलवायु से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। मानसून शब्द की व्युत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ये अरबी भाषा से हुई है। कथन कारण से संबंधित प्रश्न देखिए। कथन है भारत मूलतः एक मानसूनी देश है और कारण है उच्च हिमालय उसे जलवायु संबंधी विशिष्टता प्रदान करता है। तो ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही विशिष्टीकरण जो है करता है। अगला प्रश्न है कथन कारण से भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसून की तरह है। कारण है कि भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के बीचों बीच स्थित है। तो ए सही है लेकिन आर गलत है। अगला प्रश्न है भारत का वह राज्य जहां मानसून का आगमन सबसे पहले होता है, ये केरल राज्य है। और भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व होती है। तो याद रखिएगा भारत में जो ग्रीष्मकालीन मानसून है उसके प्रवाह की सामान्य दिशा दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर होता है।
अगला प्रश्न है, भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च ताप और निम्न दाब हिंद महासागर में वायु का कर्षण कहते हैं, करते हैं, जिनके कारण क्या प्रवाहित होती है? तो इसके कारण दक्षिणी पश्चिमी मानसून प्रवाहित होती है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे सूखा स्थान कौन है? तो लेह है, इसे शीत मरुस्थल भी कहा जाता है। और भारत को उष्णकटिबंध और उपोष्णकटिबंध में विभाजित करने के आधार के रूप में मानी गई जनवरी की समताप रेखा कितनी है? ये 18 डिग्री सेंटीग्रेड है। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक दैनिक तापांतर कहाँ पाया जाता है? राजस्थान के मरुस्थली क्षेत्रों में, जो थार का रेगिस्तान है दोस्तों, वो राजस्थान में विस्तृत है। राजस्थान के मरुस्थली क्षेत्रों में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है। यहाँ पर दिन के समय तापमान बहुत अधिक और रात में बहुत कम हो जाता है। तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन से हैं? ये नवंबर और दिसंबर हैं, जिसको कि लौटता हुआ मानसून कहा जाता है। भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन से इंगित है, जिसका कारण क्या है? तो इसका कारण है स्थल और समुद्र का विभेदी तापमान। देखिए कथन है, सत्य कथन, दक्षिणी भारत से उत्तर भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है और उत्तरी भारत के मैदानों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है, तो ये सही कथन है। अगला प्रश्न है, अमृतसर और शिमला लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित हैं, परंतु उनकी जलवायु में भिन्नता का कारण क्या है? तो दोस्तों उनकी जलवायु में भिन्नता का कारण उनकी ऊंचाई में भिन्नता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य में किसका फैलाव पाया जाता है? तो आर्द्र दक्षिण पूर्व जलवायु का फैलाव पाया जाता है। आर्द्र जलवायु का अनुभव कहाँ होता है? केरल और तेजपुर में। मानसून का निर्वतन इंगित होता है तो साफ आकाश से बंगाल की खाड़ी में अधिक दाब परिस्थिति से और स्थल पर तापमान के बढ़ने से। सही कथन देखते हैं। सही कथन है, पूरे वर्ष 30 डिग्री उत्तरी और 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के बीच बहने वाली हवाएं पछुआ हवाएं कहलाती हैं। भारत के उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में शीतकालीन वर्षा लाने वाली आर्द्र वायु संहतियाँ पछुआ हवाओं के ही भाग हैं। अब आइए वर्षा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखते हैं। भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः कहाँ प्राप्त होती है, किससे? तो दोस्तों भारत की सर्वाधिक वर्षा दक्षिणी पश्चिमी मानसून से, यानी अरब सागर से जो मानसूनी हवाएं चलती हैं उसी से प्राप्त होती है। उत्तरी पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? तमिलनाडु में होती है। अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, केरल और जम्मू कश्मीर राज्यों में से अधिकतम औसत वार्षिक वर्षा कहाँ होती है? सिक्किम में। सिक्किम उत्तर पूर्व का राज्य है, यहाँ पे सबसे अधिक वर्षा होती है। ऐसे दो नगर जो लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित हैं, फिर भी उनकी वार्षिक वर्षा की मात्रा का अंतर बहुत अधिक है, ये अजमेर और शिलांग हैं।
एक मौसम विज्ञान केंद्र का औसत वार्षिक तापमान 27 डिग्री सेल्सियस है। इसकी औसत वार्षिक वर्षा तिरसठ सेंटीमीटर है और इसके तापमान का वार्षिक परिसर 9 डिग्री सेल्सियस है। ये केंद्र कौन सा है? तो ये चेन्नई है दोस्तों। भारतीय नगरों पटना, कोच्चि, कोलकाता और दिल्ली में सामान्य वर्षा का सही अवरोही क्रम क्या है? तो सबसे ज़्यादा कोच्चि में, फिर कोलकाता में, उसके बाद पटना और सबसे कम वर्षा दिल्ली में होती है। आम्र वर्षा या मैंगो शावर किससे संबंधित है? ये आम की फसल से। भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान लेह है और दक्षिण पश्चिम मानसून काल में कोलकाता, मंगलौर, चेन्नई और दिल्ली में से सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो ये चेन्नई में होती है। चेरापूंजी कहाँ स्थित है? मेघालय राज्य में है। और भारतवर्ष में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? पश्चिमी घाट, हिमालय और मेघालय, ये भारतवर्ष में सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्र हैं। अगला प्रश्न, भारत में वर्षा का आधिक्य होते हुए भी यह देश प्यासी धरती समझा जाता है, इसका कारण क्या है? तो दोस्तों, भारत में वर्षा के पानी का तेजी से बह जाना, वर्षा के पानी का शीघ्रता से भाप बनकर उड़ जाना और वर्षा का कुछ ही महीने में रहना, इसी कारण वर्षा का आधिक्य होते हुए भी ये प्यासी धरती का देश समझा जाता है। अगला प्रश्न, वह जल प्रबंधन युक्ति जो भारत में लागत का अधिकतम लाभ देने वाली है, ये वर्षा जल का संचयन है। भारत में औसत 200 मिलीमीटर वर्षा कहाँ होती है? जम्मू और कश्मीर राज्य में। और झारखंड में वर्षा किससे प्राप्त होती है? झारखंड में दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा प्राप्त होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये जो मानचित्र में आपको जो ये वर्षा का पैटर्न दिखाया जा रहा है, ये वार्षिक वर्षा कितने सेंटीमीटर घटता बढ़ता है? तो ये जो वार्षिक वर्षा है दोस्तों, 100 से 150 सेंटीमीटर तक घटता बढ़ता है। जब पुष्कर की पहाड़ियों में भारी वर्षा होती है तो कहाँ बाढ़ आती है? बालोतरा में। और ये देखिए, भारतीय मौसम विज्ञान की परिभाषा के अनुसार वर्षा का दिन वह भाग होता है जब किसी विशेष स्थान पर वर्षा की मात्रा कितनी होती है। 24 घंटे में 2.5 मिलीमीटर से ऊपर होती है तो भारतीय मौसम विज्ञान के अनुसार उसे वर्षा वाला दिन कहा जाता है। अगला प्रश्न कथन कारण से संबंधित है। कथन है, गंगा के मैदान में यदि कोई पश्चिम और उत्तर पश्चिम को चले तो मानसूनी वर्षा घटती हुई मिलेगी। कारण है, गंगा के मैदान में कोई ज्यों-ज्यों ऊपर की ओर बढ़ता जाएगा, आर्द्रताधारी मानसूनी पवन और ऊंची जाती मिलेगी। तो ये ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। सही सुमेलन करना है दोस्तों, जलवायु परिस्थिति और कारण। तो कोलकाता की अपेक्षा चेन्नई अधिक गर्म है, ऐसा क्यों है? तो ये अक्षांश के कारण ऐसा है। अब आइए देखते हैं हिमालय में हिमपात, तो ये तुंगता के कारण होता है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल से पंजाब की ओर जाते जाते वर्षा कम हो जाती है समुद्र से दूरी के कारण। और सतलज गंगा मैदान में शीतकाल में कुछ वर्षा होती है पश्चिमी दबाव के कारण।
अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में अर्धशुष्क क्षेत्रों में जल ढाल विकास का प्रमाणक चिन्ह क्या है? तो ये है मौसमी नदियों से जल का तटबंधीकरण करके जलाशयों के तंत्र की स्थापना करना। भारत में मरुस्थली विकास योजना कितने जगहों पर कार्यान्वित है? तो इसका नया डाटा आप देख लीजिएगा। भारत में मरुस्थली विकास योजना कितने राज्यों में और उसके कितने जिलों में जो है संचालित किया गया है। अगला प्रश्न कथन कारण से है। कथन है, भारत में अंतर्देशीय जलमार्गों का पर्याप्त विकास नहीं हुआ है और भारत में अधिकतर का भागों में वर्षा जल के चार महीनों में ही होती है। तो ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। अब आइए देखते हैं शीतकालीन वर्षा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। भारत के उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु में वर्षा किससे होती है? तो पश्चिमी विक्षोभों के वजह से। भारत में शरतकालीन वर्षा के क्षेत्र कौन से हैं? पंजाब और तमिलनाडु में शीतकाल में वर्षा होती है। तमिलनाडु में शरतकालीन वर्षा अधिकतर किन कारण से होती है? तो ये उत्तर पूर्वी मानसून यानी जो बंगाल की खाड़ी में उठने वाला मानसून है उससे तमिलनाडु में वर्षा होती है। अगला प्रश्न कथन कारण से है। कथन है दोस्तों, भारत के उत्तरी मैदान में जाड़ों में कुछ वर्षा हो जाती है। कारण है जाड़ों में उत्तर पूर्वी मानसून सक्रिय होती है। तो ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। वह राज्य जिसमें जाड़े के दौरान मौसम में बारिश होती है, तो आप छोटी कक्षाओं से पढ़ते आए हैं कि तमिलनाडु में जाड़ों में वर्षा क्यों होती है, तो ये इसका उत्तर सही है तमिलनाडु। तमिलनाडु में जाड़ों में वर्षा होती है क्योंकि वहाँ पर उत्तर पूर्वी मानसून जो है वो नवंबर दिसंबर महीने में अधिक सक्रिय होता है। अगला प्रश्न कथन कारण से है, प्रतिचक्रवाती स्थितियां शीत ऋतु में तब बनती हैं जब वायुमंडलीय दाब उच्च होता है और वायु ताप निम्न होता है। कारण है कि उत्तर भारत में शीतकालीन वर्षा से निम्न तापों वाली प्रतिचक्रवाती स्थितियां पैदा होती हैं। ये सही है और आर गलत है। और इस वीडियो का यानी भारत के भूगोल का पार्ट दो का अंतिम क्वेश्चन जो है, भारत में शीतकाल वर्षा कहाँ होती है? तो उत्तर पश्चिम में भारत में शीतकाल में वर्षा हो, होती है। अगला इसका भारत के भूगोल का भाग तीन हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। ये वीडियो आपके लिए कितना लाभदायक हुआ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इस वीडियो को जो बनाने का उद्देश्य है कम समय में अधिक से अधिक परीक्षोपयोगी प्रश्नों को रिवाइज करना, इस जो श्रृंखला चल रही है इसके लिए ये वीडियो आपके लिए कितना उपयोगी हो रहा है इसके बारे में भी हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।